अरे चंदर को नौकरी मिल गई, शादी के बारे में कुछ लिखा है, आ जल्दी आ।
बापू, दुनिया का ये उसूल है, जैसे लोगों में रहोगे दुनिया तुम्हें उसी नजर से देखेगी। गरीब और जाहिलों में रहोगे तो नीची निगाहों से देखेगी, और पढ़े लिखे और ऊंची सोसाइटी में रहोगे तो ऊंची निगाहों से देखेगी। मैं समाज में इज्जत पाना चाहता हूँ। मैंने किसी अनपढ़ जाहिल को अपना जीवन का साथी बना लिया तो तो सारी पढ़ाई, सारी जिंदगी की मेहनत खाक में मिल जाएगी। समाज में मैं लोगों को मुंह दिखाने के काबिल नहीं रहूंगा।
ये क्या उटपटांग बातें लिख रहा है, पागल हो गया क्या? तू आगे पढ़, पढ़ तो आगे।
जल्दी पढ़ बेटा, जल्दी पढ़।
इसलिए बहुत सोच समझ कर मैंने ये फैसला किया है कि मैं किसी पढ़ी लिखी और अच्छे घराने की लड़की को अपनाऊंगा। मैं जानता हूँ मैं जानता हूँ आपको बुरा तो लगेगा, लेकिन बेटे की भलाई के लिए, उसकी कामयाबी के लिए आप उसकी ये गलती माफ कर देंगे। मैं कमला से किसी हालत में शादी नहीं कर सकता।
अरे ना बेटी ना, ए मत रो, मत रो। अरे चंदर ऐसा कभी नहीं कर सकता, अरे कभी नहीं कर सकता। अरे पढ़ लेने से क्या होता है? क्या बाप के वादे को, बचपन के प्यार को भुला देगा क्या? नहीं बेटी नहीं, उसने मजाक किया है। भांड का बेटा है ना, उसका बाप दुनिया से सारी जिंदगी मजाक करता रहा, आज उसने बाप से मजाक किया, मजाक में बाप की टांग खींची है उसने। मत रो बेटी, मत रो।
अरे तेरे को क्या हुआ यार, तू क्यों सर झुकाए खड़ा है? तू सारी जिंदगी दुनिया से मजाक करता रहा, वो कुछ नहीं। आज बेटे ने थोड़ा सा मजाक किया तो लड़कियों की तरह सर झुका के रोने लग गया। अच्छा चल, हम लोग शहर चलते हैं, हम भी उस साले से ऐसा मजाक करेंगे कि वो भी क्या याद रखेगा कि मजाक करने में उसके बाप होते हैं। चल तो यार लड़कियों जैसी हरकतें मत कर, चलना यार। एक काम करते हैं, कमों को साथ लेके चलते हैं, वहीं उसकी डोली विदा कर देते हैं। आजा बेटी, आजा।
जा बेटी।
अरे मैं हूं ना, आजा आजा बेटी, आजा। हाँ चल।
अरे यहाँ तो ताला लगा हुआ है।
एक काम कर, चाय वाले से पूछना तो।
भाई साहब नमस्ते। यहाँ पर एक जवान सा लड़का रहता था, आपको पता कहाँ गया है?
कौन, चंद्र बाबू?
हाँ,
जी हाँ भाई,
वो तो बहुत बड़े साहब हो गए हैं, अब वो यहाँ नहीं रहते, एक बहुत बड़े बंगले में रहते हैं।
बंगले में।
आपके पास उसका कोई आता पता है?
पता तो मालूम नहीं, अगर आप कहें तो मैं तुम्हें वहां तक ले जा सकता हूँ।
हाँ
ले जाओ, बड़ी मेहरबानी होगी भैया।
ना भाई ना, अभी नहीं, धंधे का वक्त है, कल सुबह।
हाँ,
साथ में जवान बेटी है, मुसाफिर है, रात भर कहाँ ठहरेंगे हम लोग?
अरे भाई सामने धर्मशाला, वहां चले जाओ ना।
धर्मशाला चलो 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 आज
कल सुबह ले जाना।
साहब एक देहाती आदमी आपसे मिलने आया है जो अपने आप को आपका पिताजी कहता है।
तुम जा सकते हो।
जी साहब।
ये ये मकान किसका है और तू यहाँ क्या कर रहा है?
पहले आप बताइए कि आप यहां अचानक कैसे आ गए?
बेटा माना कि मजाक करना हम लोगों का खानदानी पेशा है, मगर इस चिट्ठी ने तो हम लोगों का दिल दहला दिया। बेटा दिल जो है ना शीशे का बना है, इस पे मजाक का पत्थर मारना बुरी बात है।
मैंने मजाक नहीं किया था बापू। जो कुछ इस चिट्ठी में लिखा है उसका एक एक शब्द सच है।
तो कमला से ब्याह नहीं करेगा?
नहीं,
तू कैसे बेमन होता की तरह बात कर रहा है?
मैं बिल्कुल ठीक बात कर रहा हूं पिताजी। आज सोसाइटी में, समाज में मेरी इज्जत है, मेरा नाम है, बड़े बड़े लोगों में मेरा उठना बैठना है। ऐसे में कमला जैसी अनपढ़ और जाहिल लड़की को अपनी पत्नी बनाकर ये सारी इज्जत और नाम खाक में मिला दूं? आप क्या चाहते हैं कि मैं सबके सामने मजाक बन के रह जाऊं?
एक अनपढ़ और गंवार लड़की से अगर तू शादी करेगा तो तेरे नाम, तेरी इज्जत को दाग लग जाएगा। तब तो फिर अनपढ़ और गंवार तो तेरा ये बाप भी है। कल क्या दुनिया के सामने मुझे बाप कहने से इनकार करेगा? अरे आंखें क्या चुराता है, नजर मिला के बात कर। क्या मुझे बाप कहने से तेरे नाम को दाग लग जाएगा?
हाँ हाँ, दाग लग जाएगा। पिताजी, ये दुनिया पढ़े लिखों को सर पर बिठाती है, अनपढ़ और जाहिलों को ठोकर भी नहीं मारती। इस दुनिया में जिस किसी को तरक्की की सीढ़ी से ऊपर चढ़ना होता है ना, उसे ना अनपढ़ जाहिल होना चाहिए और ना ही अनपढ़ और जाहिलों से कोई रिश्ता रखना चाहिए।
बेशर्म, बेगैरत, बेहद।
बापू बस, बहुत हो चुका। तुम्हारा थप्पड़ मारने और गालियां देने का अधिकार खत्म हो चुका है बापू। मैं जो हमेशा तुम्हारे धौंस के धागे पर नाचता था ना, आज से वो धागा टूट चुका है, वो धागा टूट चुका है। इसलिए आज के बाद न कभी भूल कर मुझ पर हाथ उठाना और न ही कभी कभी यहां मेरे पास आना। समझ गए?
ठीक है बेटा, आज से मेरे सारे अधिकार खत्म हो गए। अपने जो संबंध थे वो टूट गए बेटा। आज के बाद मैं तेरे दर पे कभी नहीं आऊंगा, कोई अधिकार नहीं जताऊंगा। मगर एक बात तू ध्यान से सुन, ये कल के इतने से पौधे को इतना बड़ा पेड़ बनाने के लिए मेरे साथ बहुत सारे लोगों का खून पसीना पानी की तरह इन जड़ों में बहा है। तुझे बड़ा करने के लिए, इज्जत की कुर्सी पर बिठाने के लिए मेरे दोस्त Bhaggu ने सारी जिंदगी मेरे कांधे से कांधा मिलाकर तुझे बड़ा किया है। इस पेड़ की एक एक शाख पर, एक एक टहनी पर, एक एक पत्ते पर उसकी मेहनत की मोहर लगी है। अरे वाह, सारी जिंदगी मेहनत माली ने की और जब पेड़ बड़ा हो गया तो फल जाके किसी और के आंगन में गिर गया है। वाह वाह, क्या तकदीर है अपने यहाँ। और वो कमला, उसका क्या कसूर है? उसको सारी जिंदगी क्यों धोखे में रखा? अरे वो तो तेरा नाम लेके जीती, अगर उसको पता चला कि वो तेरी सुहागन नहीं बनेगी तो मर जाएगी वो। उसकी अगर डोली तेरे घर से नहीं उठी तो उसकी अर्थी उठ जाएगी। देख बेटा, मैंने सारी जिंदगी दुनिया के सामने रोटी के लिए ये हाथ ऐसे फैला के भीख मांगे हैं, आज इन्हीं हाथों को ऐसे जोड़कर तेरे आगे भीख मांगता हूँ बेटा, मेरे दोस्त की बेटी से शादी कर ले बेटा। उसके बाद मन मैं तो मुझे एक मुर्दा जानवरों की तरह ठोकर मार मार के दहलीज के बाहर फेंक देना, मगर इतनी भीख दे दे बेटा, इतनी भीख दे दे।
पिताजी, पिताजी, आप मेरी मजबूरी क्यों नहीं समझते? मेरी मजबूरी क्यों नहीं समझते? एक आसमान पर उड़ने वाले परिंदे से कह रहे हो कि वो समंदर की तह में जाकर अपना घोंसला बनाए। ये नहीं हो सकता पिताजी, ये नहीं हो सकता। मैं पढ़ा लिखा होकर कमला जैसी अनपढ़ और जाहिल से शादी नहीं कर सकता। इसलिए तुम प्लीज मुझसे ज्यादा हुज्जत मत करो। मेरा एक कहा मानो, गांव चले जाओ, वहां पर कोई अच्छा लड़का देखकर कमला की शादी कर।